नमस्कार दोस्तों मैं अच्छे लाल भगत अपने यूट्यूब चैनल अनुराग कमन सर्विस में आप सबों का स्वागत है चलिए दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे रासन कार्ड के बारे में कि रासन कार्ड अब रध होना श्टार्ट हो चुका है तो उसी के बारे में आज हम इस वीडियो में जनकारी लेंगे कि जिनका रासन कार्ड रध होने वाला है उन्हें कैसे बचाया जाए और इसका लाश्ट डेट कब तक रखा गया है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से पहले अगर जदी आपने हमारे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो लाल वाले बटन को दबा कर चैनल को सस्क्राइब कर लिजिएगा और बेल आइकन के घंटी को दबा दिजिएगा ताकि ऐसे ऐसे लेटिस वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे तो दोस्तो केंदर सरकार ने एक नोटिस जारी किया है कि अब आपका राशन कार्ड चीप लेबल में यानि कि ATM के तरह चीप लगा हुआ मिलेगा दोस्तो वो राशन कार्ड चीप लेबल वाला आप किसी भी डीलर के पास ले जाकर अपना राशन प्राप्त कर सकते हैं तो दोस्तो वो राशन कार्ड चीप लेबल वाला कि इनको नहीं मिलेगा उसके बारे में भी हम जान लेते हैं तो जैसे कि मान कर चली आपके रासन कार्ड में पांच मेंबर हैं और च्यार मेंबर का अधार कार्ड रासन कार्ड में लिंक है और एक मेंबर का अधार कार्ड रासन कार्ड में लिंक नहीं है तो चिप लेबल वाला रासन कार्ड आपको नहीं मिलेगा यानि कि आपके राषन कार्ड में जितने भी member हैं सभी का अधार कार्ड लिंग होना चाहिए तब ही आपको ship level वाला राषन कार्ड मिलेगा अब दोस्तो जानकारी लेङदे हैं कि किनका राषन कार्ड reject होने वाला है और उन्हें कैसे बचाया जाए तो देखिए दोस्तों जिनका रासन कार्ड में अधार कार्ड लिंक नहीं है उनका यहाँ पे नाम कटने वाला है तो जैसे कि मान कर चलिए आपके घर में तीन या चार मेंबर हैं और उसमें से दो मेंबर का अधार कार्ड लिंक है आपके रासन कार्ड में और एक मेंबर का नहीं है तो उनका रासन कार्ड यहाँ पे कट जाएगा तो जिनका अधार कार्ड रासन कार्ड में लिंक नहीं है फिंगर नहीं लिया गया है वो अपना अधार कार्ड लिंक करवा लें यह आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है इसका लाश्ट डेट 31 मार्च तक रखा गया है 31 मार्ट से पहले आप अपने राशन कार्ड में अपना फिंगर लगवा के एक टिप करवा लिजिए तो चलिए देखिए हम आपको लैपटप के स्क्रीन पर ले चलते हैं और पेपर कटिंग के में बाध्यम से हम आपको दिखा देते हैं कि उसमें क्या नोटिस जारी किया गया है तो चलिए दोस्तों अपने लैपटप के स्क्रीन पर आ गये हैं और यहां पर देखिए राशन कार्ड धारकों को दिये जाएंगे स्मार्ट कार्ड मनमानी पर लगेगी रोक यहां एस्मार्ट कार्ड राशन कार्ड के लिए लाभुकों को देखिए उसके नीचे दिये गया है सरकार की ओर से बार बार राशन कार्ड बनवाने का जहनजट दूर करने के लिए एस्मार्ट राशन कार्ड योजना पर जल्द अमल होगा इसके तहट एक करोड एक 80 लाख रासन कार्ड धारक परवारों को स्मार्ट कार्ड दिये जाएंगे यानि कि जैसे हमने आपको बताया कि ATM वाला चीप लेबल वाला रासन कार्ड मिलेगा यहाँ पे एक करोड एक आसी लाख राशन कार्ड धारको को यहाँ पे एस्मार्ट कार्ड दिया जाएगा अब इसका लाश्ट डेट देखिए कब रखा गया है इसका लाश्ट डेट है 31 मार्च तक राशन कार्ड में सामिल उन सदस्यों को अधार सेंडिंग करवाने का आखरी मौका तो दोस्तो जिनका राशन कार्ड में अधार सेंडिंग नहीं हुआ है उनके 31 मार्च तक अपना राशन कार्ड में अधार सेंडिंग करवा लेना है यहाँ पे 1 करोड 60 लाख लोगों का अभितक अधार सेंडिंग नहीं हुआ है तो चले दोस्तो इस वीडियों बस इतना ही आगा के लिए धन्यवाद